दोस्तों नमस्कार मैं राजनीत कुमार एक बर फिर आपके सामने हूँ एक नई कवितर साथ दोस्तों 2020 बीतने के साथ हमने एक रहत की सांस ले थी हम सबने एक कामना की थी कि नया साल खुश नुमा होगा मगर 2021 का पट खूलते ही जो सबसे पहली चीज नजर आई है वो है बर्ड फ्लू आज की तारिक में हजारों पंची इस बर्ड फ्लू की चपेट में आकर मारे जा चुके हैं आप सब कोई अच्छी तरह मालम होगा कि बर्ड हमारे फूड चेन का कितना बड़ा हिस्सा है इन पंचीयों के बिना ना ही कीटों पर नियंतरन हो सकता है ना ही फसल की पैदावार सही हो सकती है बर्ड फ्लू एक अत्यान्ती घातक संक्रामक बिमारी है जिसकी वज़ा से इनसानों में मिर्तिवदर 60 परतिशत तक जा सकता है आज की कब देज़ार आज कब देजिआ है बर्ड फ्लू की दस तक बर्ड फ्लू दरवाजे पे दस तक दे रहा है बड़ फ्लू दरवाजे पे दस तक दे रहा है अभी खत्म ना हुई कोरोना की महमारी है हमने सोचा था 2020 की आफ़त भी थी पर ये नए साल में आई नई बिमारी है अभी कोरोना के मौत का तांडो जारी है हर रोज इसके नए नए स्ट्रेंड निकल रहे है अभी सबको कोरोना का वैक्सिन लगा नहीं इसके विशानों रोज रोज नए रूप बदल रहे है सबके बीच ये नई मुसीबत आई है कहर तूटा है मूख निर्दोश पंचियों पर कल तक मुंडेर पर चाह चाहाते थे उनकी सासें गिरवी पड़ी हैं ऐसी विपत्तियों पर और कितना हमें सता हो गए आखिर ये दुनिया डरी घबराई बेदम है हजारों कौवे मरे हैं लाखों मुर गियां बत को हंसों पर कहर बनकर तूटा ये आलम है जो विदेशों से उड़कर आते हैं हर साल वे प्रवासी पंची भी आ रहे हैं इसकी चपेट में रुग्न क्रंदन है चिडियों का फैला हर तरफ एक बड़ी विपत्ति ने कदम रखा है अपने देश में योही सारे पंची मरते रहे तो कभी सोचा है कीट पतंगे कैसे रूकेंगे पसलों की पैदावार कैसे प्रभावित होगी गरीब खाने को तरसेंगे किसान करजों में डूबेंगे सब कुछ तहस नहस हो रहा है जहां में इंसानों के बाद आई पंचियों की बारी है बड़फलू दरवाजे पे दस्तक दे रहा है पड़ी दुनिया पर फिर से विपदा भारी है दोस्ते मेरी कविता है प्लीज मुझे बताएगा आपको ये कविता कैसी लगी इस कविता को लाइक कीजिए इसे शेयर कीजिए इस पे कॉमेंट कीजिए निरी पंची जो इसके चपेट में आकर मर रहे है उन्हें कैसे बचाय जा सकता है यह हमारे इको सिस्टम को फूड चेन को कैसे प्रभावित कर रहा है अपना और अपनों का खूब ख्यार लखिएगा धन्यवाद